बिशुब भर में आज अंतरास्टर योग दिवस्त मनाय जा रहा है इसी कड़ी में हिमाचल पडेश के हरचिले में लोगों ने योग किया और फिट रहने का सिंदेश दिया गया शिमला के अतिहासिक रिस्पल राज्यस्तरिया योग शिविर का आयजन किया गया जिसमें राज्यपाल आचारे देपृत और सीएम जे़रम ठाकुर सहित सेंकडो लोगों ने योगा भ्यास किया आजेपाल आचारे देपरत ने कहा कि योग एक ऐसी बिद्या है जिसे करने से आदमी हर रोग से मुख्थ हो जाता है परधान मंत्री नरेंदर मोधी के प्रयासों से आज योग को पूरी दुनिया अपना रही है सीम ने कहा कि योग को समाज को ब्यक्ति रूप से ब्यक्ति गत रूप से अपनाने की जरूरत है क्योंकि योग से शारिरिक और मान्जिक विकास होता है जो सब के लिए जरूरी है सरकार योग को शुरू करने के लिए कई कदम उठा रही है स्कुलों में भी इशे शुरू करने के लिए सरकार योजना बना रही है कुलों के बंजार में हुए दर्टनाक बसहाथ में पत्रकार मोहन सिंग के मृत्ती होने पर हमिरपूर प्रेस क्रब ने भी शोक जताया है प्रेस कलब हमिरपुर के पताधिकारियों ने प्रेस रूम में इकठा होकर एक मिनिट का मोन रखा और मृतक पत्रकार मोहन के चितर पर फूल अर्पित कर शिद्धांज लिदी साथ ही प्रेस कलब के सदस्य ने डीसी के माधिन से मुखे मंतरी जहरम ठाकर को पत्र लिख कर जल्द पीडित परिवार की हर संबब सहायता करने का भी निरने लिया है शोक सबा के दोरान प्रेस कलब हमिरपुर के महासर जिप पंकज भाती ने कहा कि बंजार में बस हाथ से में मारेगे पत्रकार के परिवार के साथ पूरा प्रेस कलब खड़ा है और मुनितक पत्रकार के परिवार को हर संभब सहायता करने के लिए प्रेस कलब प्रियास करेगा इस अपसर पर प्रेस कलब के सदस्यों में पंकज भारतिय, अनिल चर्मा, अर्विंदर सिंग, जस्विर कुमार, प्रविंद कुमार, नवनीत सिंग, राकेश पाल, सुरिंदर कुमार, पम्मे धीमान, कमलेश कुमार, कमल कृष्ण, विवेका नन्द भी मजूद है पांच में अंतरस्टे योग दिपस के अपसर पर हमिपूर जिलावी पूरी तरह योग में नजर आया इस मौके पर, जहां पर शाशन बोबुविंद संस्थाओं ने अपने प्रांगर में योग का रक्रमों का आयोजिन किया, तो बही हर दिन जिम जाकर एक्साइज करने बहँ हो, लोगो ने भी जिम में योग कर इस दिन के महतो को बढ़ावा दिया हमें, बिर्पृर के सोहारू, कॉंपलेक्स में स्तित विपूल हईटेक जिम में सुबा एक्साइज करने पहुचे जोगों योग की विविन क्रियाये कि इस мौके पर, विपूल हईटेक जिम क प्रवंदेक बिपुल ने कहा कि हर दें एक्साइज करने के साथ साथ योग का अपना महत्व होता है उन्होंने कहा कि योग करने से जहां शरीर में आंतरिक शक्ति को बढ़ाबा मिलता है तो बहीं ध्यान करने से मानसिक शक्ति को उन्होंने कहा कि ब्याम और योग दोनों को अपनाने की जुरूरत है और इसके करने से दिन चरे के कारियों को पूरक करने में मदद मिलती है और लोगों को छोटी-छोटी बीमारियों से भी शुटकारा मिलता है। इस अपसर पर स्थानी बिद्दायक नरिंदर ठाकूर जीला परसित अधिक्ष राकेस ठाकूर महला मोर्चा की अधिक्ष सुमन कपिल उपयुक्त हरिकेश मीना पुलिस अधिक्ष अरजित सेन सहायक अयुक्त सुननने शर्मा उपमंडला दिकारी शशिपाल नेगी जीला अय युवरेद अधिकारी डॉक्टर शरिता राना सहित नहरू युवा केंदर के सुनने से भी वविन संगठनों के प्रतिनीदी व स्कूली बच्चे उपस्तिते समारो का शुवा अरम स्थानी बिदायक नरिंदर ठाकूर द्वारा दी प्रजुलत कर किया गया सबसर पर नरिंदर ठाकूर ने कहा कि युव हमारी प्राचिंग जीवन सेली का अभीन अंग रहा है आँँ सभी को युव क्रियाओं के माद्यम से एक स्वस्ति जीवन सेली अपनाने चाहिए उन्होंने सभी उपस्तित लोगों को अभवान किया कि बेयोग को अपनाने के स साथ साथ अपने आसपास के लोगों को भी इसके बारे में प्रोथ साहित करें योग बिसे शग्या डॉक्टर कमलेज पटियाल मदू मुकेश एवं दिप्ति सेटीने योग समरों में उपस्ति स्थाने लोगों बुविन विवागों के अधिकारियों बुकर्मचारियों के साथ साथ युवाओं को योगा बियास करवाया कारेकरम के अंत में सबी परतिबागियों को आयूवरिद और शदी पे बित्रित किये गे जिला आयूवरिदिक अधिकारी डॉक्टर शरिता राना द्वारा योग के हमारे दैनिक जीवन में क्या लाब है उसके बारे में परकास डालते हुए बताया कि योगचित की बित्रितियों का निरोध है तता आयूवरिद मत के अंसार अस्ठांग योग का भर्ण किया गया है योग को मानम जीवन का अवीन अंग बताते हुए उसे अपने दैनिक जीवन में नित्ते अपनाने पर बल दिया है इस दोरान उन्होंने समरो आयोजन को सफल बनाने में सहयोग के लिए उपस्तित समस्त घनमाने अतितियों तथा जनसमू के साथ साथ सेयोजिक नहरो केंदर चिकिस्ता अधिक्षिक रोहित यादव बरिष्ट जेकिस्तिक डाक्टर मनुवाला गौतम डाक्टर पूनुशर्मा डाक्टर कुलवुशन चोहान सहीत अन्या लोगं का धन्यवाद दिया जीला के समस्त आयो व्रेदिक सस्थार्न में भी अंतरास्ट्य योग उल्लास पूर्वत मिनाया गया